क्या allah कबीर है कुरान में, इसके ऊपर हम लोग को बात करना है। आप अगर बोल रहे हैं कि आप कि कबीर वहां लिखा हुआ, तो मुझे आपने 58 हदीस का जिक्र किया, आप मुझे एक हदीस दे जहां पर ख-, कबीर को अल्लाह लिखा हुआ। आप मुझे एक कुरान की आयत दे जहां पे कबीर सूरह फुरकान की तर्जुमा, कोई भी एक ट्रांसलेशन, लाइफ टाइम चैलेंज, अगर अभी भी आप रिबटल में नहीं दे सकते तो बाद में भी कभी आप वीडियो बना के दिखा दीजिएगा।
दर्शकों अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दर्शकों, शादाब भाई का तथा कुछ मौलाना साहिबानों का मानना है कि कबीर शब्द का विवरण quran majid में नहीं है अथवा कबीर अल्लाह ताला नहीं हो सकते। इस वीडियो के माध्यम से आज आपको प्रमाणित करेंगे कि कबीर ही अल्लाह ताला सुब्हानहू व तआला हैं और quran majid से ढेरों प्रमाण देकर आपको सच से रूबरू कराएंगे। दर्शकों, कुरान पाक में कबीर का अर्थ हमारे मुस्लिम मौलाना काजियों ने बड़ा कर दिया है। ऐसा उन्होंने कुरान पाक की आयतों का इल्म न होने के कारण किया है। कुरान में अल्लाह का नाम कबीर लिखा हुआ है, लेकिन इनको इल्म न होने के कारण बड़ा लिखा है। लेकिन quran majid की सूरह लुकमान 31 आयत नंबर 27 और 28, इन आयतों में खुदा का नाम बिल्कुल स्पष्ट तौर पर कबीर बताया गया है। दर्शकों, आपको जानकर हैरानी होगी कि quran majid की सूरह हज 22 आयत नंबर 61 और 62 में भी खुदा को सुनने वाला तथा देखने वाला लिखा है तथा खुदा ही बरहक है और वह बड़ी शान वाला कबीर है। दर्शकों, इसी तरह और भी बहुत से प्रमाण quran majid में मौजूद हैं, जैसे सूरह मोमिन 40 आयत नंबर 12, सूरह सबा 34 आयत नंबर 23, सूरह मुल्क 67 आयत नंबर 9। ऐसी बहुत सी आयतों में खुदा का नाम कबीर बताया गया है। आप जनाब इन आयतों को पढ़ व देख सकते हैं, जिन आयतों के अरबी के अंदर लिखे हुए कबीर खुदा को हिंदी के अंदर बड़ा कर दिया है, जबकि quran majid के अंदर खुदा का नाम कबीर लिखा हुआ है। इसी प्रकार सूरह फातिहा 1 आयत नंबर 1 से 7 में quran majid बोलने वाला खुदा अपने से अन्य किसी कादिर अल्लाह ताला की इबादत करने को कह रहा है, उसकी प्रशंसा बता रहा है कि उसकी प्रशंसा कर रहा है जो सारे जहान व सारी मखलूक को बनाने वाला है, वह कबीर बड़ा मेहरबान और दया करने वाला है और हमारे सभी अमालों अर्थात बुरे कर्मों का हिसाब वही रखता है। उसी से हम गुजारिश करते हैं कि हम तेरी ही इबादत करते हैं, अर्थात allah kabir की इबादत करने वाले को सच्चा रास्ता इख्तियार करा। दर्शकों, quran majid की सूरह फातिहा 1 आयत नंबर 1 से 7 में लिखा हुआ है कि अल औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन, आमीन। दर्शकों, इसमें शुरू में एक आयत बोली गई है जिसका नाम है बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
इस आयत में खुदा को रहीम कहा गया है। रहीम का मतलब रहम करने वाला होता है। इस आयत का हिंदी अनुवाद इस तरह है कि शुरू करता हूँ खुदा का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान व निहायत रहम वाला है। दर्शकों, इसमें कबीर नाम मूल पाठ में नहीं है, परंतु उसका नाम कबीर सुबहाना ताला है, यह भी लिखना चाहिए था। Sant Rampal ji महाराज बाखबर द्वारा ज्ञान को समझकर आज बहुत बड़ा जनसमूह अपने रहमान कादिर रब कबीर जी को पहचान कर सतभक्ति व इबादत कर रहा है, अर्थात वह सच्ची इबादत कर रहा है। इस आयत का सही तर्जुमा अर्थात अनुवाद इस प्रकार है कि शुरू करता हूँ खुदा का नाम लेकर जो कबीर बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। वह खुदा कबीर है जो सभी चीज़ों का जानकार है, जिसमें ये सभी गुण विद्यमान है जो उपरोक्त आयतों में आपके सामने बताया गया है। उसी प्रकार वेदों में भी उस परमेश्वर व खुदा का नाम कबीर बताया गया है। दर्शकों, वेदों में प्रमाण है यजुर्वेद अध्याय नंबर 5 मंत्रा नंबर 32, यजुर्वेद अध्याय नंबर 29 मंत्रा नंबर 25, यजुर्वेद अध्याय नंबर 40 मंत्रा नंबर 8 और उसी प्रकार ऋग्वेद मंडल नंबर 1 सूक्त नंबर 1 मंत्रा नंबर 5, ऋग्वेद मंडल नंबर 9 सूक्त नंबर 20 मंत्रा नंबर 1 और ऋग्वेद मंडल नंबर 9 सूक्त नंबर 82 मंत्रा नंबर 2 में भी कादिर खुदा का नाम कबीर बताया गया है। वह जाहिर तौर पर जिस्मानी रूप में उस पर आसमान में जन्नत में रहता है। उपरोक्त प्रमाणों से यह साबित होता है कि quran majid के अंदर कबीर जी को अल्लाह सुब्हानहू तआला बोला गया है, परंतु हमारे मुस्लिम मजहब के मौलाना साहिबानों का इल्म न होने के कारण उनका हिंदी तर्जुमा बड़ा कर दिया गया है, जिससे यह साबित भी नहीं होता कि कबीर खुदा सुब्हानहू तआला नहीं है, जबकि quran majid की बहुत सी आयतें कबीर जी को समरथ कादिर खुदा साबित करती है। दोस्तों, अधिक जानकारी के लिए हमारे मुर्शिद बाखबर sadguru रामपाल जी महाराज द्वारा लिखित पुस्तक मुसलमान नहीं समझे ज्ञान कुरान को पढ़ने से आपको स्वयं ही जानकारी हो जाएगी कि कबीर ही समर्थ कादिर खुदा हैं। दर्शकों, Sant Rampal ji महाराज द्वारा दिए गए ज्ञान के समुद्र से सिर्फ अंश मात्र आपके सामने रख पाया हूँ। बाखबर sadguru रामपाल जी महाराज का ये सत्संग आपको सत्य से रूबरू कराएगा। सुनिए।
अब आप जी को दिखाते हैं पवित्र कुरान शरीफ में। आप किसी भी मुसलमान धर्म के श्रद्धालु से पूछिएगा कि अल्लाह कैसा है, वो कहते अल्लाह तो बेचून है, बेचून मीन निराकार है। अब कबीर साहब कहते हैं खोजत खोजत था किया अंत कहा बेचून, कि जिस तरीके से ये परमात्मा को खोज रहे हैं वैसे वो मिल नहीं सकता।
और खोजते खोजते थक गए तो अंत में कह दिया वो निराकार है, दिखाई देता नहीं। और उसी लोकवेद को सभी समाज में प्रवेश कर दिया। अब देखिए पवित्र कुरान शरीफ में परमात्मा साकार है, मनुष्य सदृश है, और पवित्र कुरान शरीफ का जो ज्ञान देने वाला अल्लाह है, जिस अल्लाह ने पवित्र कुरान शरीफ का ज्ञान दिया वो मुसलमान धर्म का फाइनल god है। अब वो अंतिम भगवान है कि वो पूर्ण परमात्मा मानते हैं कि वो ही समर्थ शक्ति है जिसने कुरान शरीफ का ज्ञान हजरत मोहम्मद जी को दिया। अब दिखाएंगे कि वो ही कुरान शरीफ के ज्ञान देने वाला अल्लाह कहता है कि और एक सुप्रीम god है और उसका ज्ञान मैं भी नहीं रखता। यानी कुरान शरीफ के ज्ञान देने वाला अल्लाह भी उस पूर्ण परमात्मा के ज्ञान से अपरिचित है। उसके लिए ऑप्शन छोड़ दिया है कि किसी बाखबर से पूछो। इसी प्रकार पवित्र श्रीमद् भगवत गीता अध्याय नंबर चार के श्लोक नंबर चौंतीस में कहा है, गीता ज्ञान देने वाला अल्लाह भी वही है और कुरान शरीफ का ज्ञान देने वाला अल्लाह भी वही है। अब पवित्र श्रीमद् भगवत गीता जी अध्याय नंबर चार के श्लोक चौंतीस में कहा है, अर्जुन उस तत्व ज्ञान को जो परमेश्वर ने स्वयं आकर अपने मुखारविंद से बोला है, चौथे अध्याय के बत्तीसवें श्लोक में जिसके विषय में कहा है, उस सच्चिदानंद घनम की वाणी को यानी उस तत्व ज्ञान को तू तत्वदर्शी संतों के पास जाकर समझ, उनको दंडवत प्रणाम करने से, सरलतापूर्वक प्रसन्न करने से वह तत्वदर्शी संत तुझे उस परमात्म तत्व का ज्ञान बताएंगे। इससे सिद्ध है कि पवित्र गीता जी का ज्ञान देने वाला वो भगवान भी अपरिचित है उस कंप्लीट स्पिरिचुअल नॉलेज से और उस परम अक्षर ब्रह्म से, पूर्ण परमात्मा से। अब देखिएगा पवित्र कुरान शरीफ, देखिएगा पवित्र कुरान शरीफ, इसके विषय में लिखा है कि यह वह इलामी किताब है जिसमें कोई संदेह की गुंजाइश नहीं। भाव ये है कहने का कि इसमें जो लिखा है हमें पूर्ण रूप से मान्य है। अब इसमें मुतरजम यानी शास्त्रीय अरबी पद्धति पर नागरी लिपि में रूपांतरकार हैं नंद कुमार अवस्थी, शेरवानी संस्करण, ये भी वही प्रकरण है।
प्रकाशक है लखनऊ किताब घर, मौसम बाग, सीतापुर रोड, लखनऊ। हम इसकी सूरत फुरकानी 25 नंबर सूरत फुरकानी में देखेंगे, ये 25 नंबर है। प्रश्न नंबर 604 पे ये कुरान शरीफ, और यहाँ देखिएगा इसके 52 नंबर आयत से हम प्रारंभ करेंगे। 52 नंबर, फला तुतियल काफिरन व जाहिदुम बिही जिहादन कबीरन, इसका अनुवाद भी इन्होंने यहाँ किया है। देखिए ये 52 नंबर है। अब कुरान शरीफ के ज्ञान देने वाला अल्लाह हजरत मोहम्मद जी से कह रहा है कि ए पैगंबर, तुम काफिरों का कहा न मानना और इस कुरान की दलीलों से, यानी मैं तुझे जो ज्ञान दे रहा हूँ उनका सामना बड़े जोर से करो। इन्होंने इस कबीर का अर्थ जिहादन कबीरन, इन्होंने कबीर का अर्थ यहाँ बड़ा कर दिया। अब किसी ना किसी अक्षर का, शब्द का अर्थ तो होता ही है। अब इसका वास्तविक अर्थ क्या होता है ये दास बताएगा। इसका अर्थ ये है कि हजरत मोहम्मद को कुरान शरीफ के बोलने वाला अल्लाह कह रहा है कि जो कबीर नाम का भगवान है, कबीर अल्लाह है, जस जिसे ये अल्लाहु अकबर बोलते हैं, अल्लाह अकबर, अल्लाह कबीर, अल्लाह कबीर का अर्थ है वो ये करते हैं बड़ा भगवान। यदि इन्हीं के शब्दों में हम ये माने कि वो बड़ा भगवान है जिसकी तरफ कुरान शरीफ के ज्ञान देने वाला अल्लाह हजरत मोहम्मद को कह रहा है कि वो बड़ा जो भगवान है उसके विषय में ये अन्य व्यक्ति जो काफिर हैं, जो उस बड़े भगवान को नहीं भजते हैं, वो काफिर हैं और वो विश्वास नहीं करते इन बातों पर जो मैं तुझे बता रहा हूं कि कबीर is god, कि वो अल्लाह है, वो बड़ा भगवान है। तो तू उनकी बातों में मत आना और मेरे द्वारा दिए गए इस कुरान शरीफ के ज्ञान पर विश्वास रखना और उनकी बात नहीं मानना। इसके लिए तू संघर्ष करना, कबीर के लिए संघर्ष करना।
जिहादन कबीरन, इस कबीर भगवान के लिए, कबीर अल्लाह, वो कबीर अल्लाह है, वो कबीर परमात्मा है, सारी सृष्टि का रचनहार है, तो मेरी बातों पे विश्वास कर। और इस ये काफिर नहीं मानते उस कबीर को, उस भगवान को, उस समर्थ शक्ति को। तू उनकी बातों में मत आना और मेरे द्वारा दिए गए कुरान शरीफ के इन दलीलों पर विश्वास करना और इनके साथ संघर्ष करना, लड़ना नहीं। जिहाद का अर्थ कोई लठ बजाना नहीं, संघर्ष करना। ये चाहे तुझे तंग करें या दुखी करें, लेकिन तू इनकी बातों को मत मानना, इतनी सी बात है। अब यहाँ पर जो कबीर शब्द है, इसमें कबीरन शब्द है, तो दूसरी quran majid है, पवित्र मजीद है, वो दिखाते हैं। ये पवित्र quran majid और कुरान शरीफ के और नाम का अंतर है, ज्यों के तो अक्सर हैं, मतलब लाइन पंक्ति का भी अंतर नहीं है, फिर भी इससे बहुत कुछ कंसेप्ट क्लियर होगा, देखिएगा। यह है पवित्र quran majid, प्रकाशक हैं आसिफ बुक डिपो, 422 मटिया महल, जामा मस्जिद, दिल्ली 6। quran majid हिंदी मुतरजम मा अरबी मतन तर्जुमा मौलाना फ़तेह मोहम्मद खान साहिब जालंधरी तसही, मौलाना अब्दुल मजीद सरवर साहिब, प्रकाशक है Farid book depot private limited, New Delhi. यह है सूरत फुरकानी ज्यों की त्यों, सूरत फुरकानी 25, और ये quran majid पृष्ठ 576 पर, यहाँ देखिएगा, ये वही ज्यों का तो इसमें कोई अंतर नहीं है। और यही अरबी भाषा हिंदी देवनागरी लिपि में लिखी है। ये बावनवीं आयत हमको आपको दिखाते हैं। फला तुतियल काफिरन न जाहिदम बिही जिहादन कबीरा, उसमें कबीरन लिखा है, केवल इसमें कबीरा लिखा है, तो हम उसे कबीर बोल देते हैं, सीधा कबीर, वो कबीर अल्लाह है। अब यहाँ से हम इतना ही लेंगे, अधिक नहीं। अब हम फिर पवित्र कुरान शरीफ से ही आगे बढ़ेंगे। इससे तो इतना कंसेप्ट क्लियर करना था, इसके कबीरन कहो या कबीर कहो या कबीरा कहो, अर्थ उनका एक ही है। आप देखना, ये कुरान शरीफ, हम फिर कुरान शरीफ पर आगे, ये देखिएगा, ये कुरान शरीफ हम फिर देख रहे हैं किताब, ये वही है कुरान शरीफ। अब यहाँ आगे हम सूरत फुरकानी 25 पृष्ठ नंबर 604 पे, और ये वही है नीचे बावनवीं आयत। इसमें कबीरन लिखा है, उसमें कबीरा लिखा है स्पष्ट। फला तुतियल काफिरन व जाहिदुम बिही जिहादन कबीरन, ये बावन नंबर आयत है। इसका अनुवाद बहुत अच्छा किया इन्होंने। एक पैगंबर तू काफिरों का कहा न मानना, और इस कुरान की दलीलों से, यानी मैं जो तुझे ज्ञान दे रहा हूँ, उनका सामना बड़े जोर से करो। अब इसका अर्थ ये है कि वो कबीर नामक परमात्मा है और ये काफिर नहीं मानते इस कबीर is god, और तू भी उनकी बात मत मानना, संघर्ष करना इसके लिए। और ये अब देखना तिरपन चौवन पचपन छप्पन सत्तावन अठावन उनसठ आयत आयत में कितना क्लियर किया है, ये देखिएगा। ये 607 पृष्ठ पे है। हमने बावन नंबर आयत पढ़ ली है, अब तिरपन पढ़ेंगे। आए है। और वही है वो कबीर नामक अल्लाह वही है जिसने दो दरियाओं को मिला चलाया, एक का पानी मीठा प्यास बुझाने वाला और एक का खारी कड़वा, और दोनों के एक आड़ और मजबूत रोक बना दिया, बना दी। अब चम्मन पढ़ेंगे, ये तिरपन पूरी होगी। और वही है जिसने पानी की बूंद से आदमी को पैदा किया, फिर उसको साहिब नसब यानी किसी का बेटा या बेटी और ससुराल वाला यानी किसी का दामाद बहू बनाया। और तुम्हारा परवरदिगार यानी देखो स्पष्ट कर रहा है, कुरान शरीफ के ज्ञान देने वाला अल्लाह हजरत मोहम्मद को कह रहा है कि वह तुम्हारा परवरदिगार हर चीज के करने में शक्तिमान है। सतगुरु जो चाहे सो कर ही, चौदह कोट दूत जमडर ही। और काफिर अल्लाह के सिवा ऐसों को पूजते हैं जो न उनको नफा पहुंचा सकते हैं और न उनको नुकसान, यानी अन्य देवताओं को पूजते हैं, वो उनको ना लाभ दे सकते ना हानि दे सकते, वो काफिर हैं। और काफिर तो अपने परवरदिगार से पीठ दिए हुए हैं, मुंह मोड़े हैं। अब पचपन पढ़ ली, अब छप्पन। ए पैगंबर, हमने तुमको खुशखबरी सुनाने और सिर्फ अजाब से डराने के लिए भेजा है। अब सत्तावन में, इन लोगों से कहो कि मैं तुमसे इस अल्लाह के हुक्म पर कुछ मजदूरी नहीं मांगता, हाँ जो चाहे अपने परवरदिगार तक पहुंचने की राह इख्तियार कर ले।
अब अट्ठावन नंबर आयत में, ए पैगंबर, उस जिंदा आय है, उस जिंदा चैतन्य पर, चैतन्य अर्थ कर दिया, उस जिंदा पर भरोसा रखो, क्योंकि कबीर परमेश्वर जी हजरत मोहम्मद जी को जिंदा महात्मा के रूप में मिले थे। उस जिंदा पर भरोसा रखो जो कभी मरने वाला नहीं है, वो अविनाशी है, और तारीफ के साथ उसकी पाकी यानी पवित्रता बयान करते रहो, उसकी महिमा का गुणगान करते रहो, और अपने बंदों के गुनाहों से वह काफी खबरदार है। अब देखो, इन्होंने ये अट्ठावन नंबर आयत है, यहां देखिएगा, इन्होंने ये खबीरा लिख दिया, खबीरा। इसको कबीरा कहो, खबीरा कहो, अकबर कहो, एक ही अर्थ बनता है। इसमें लिखा है कि वो कबीर नामक परमात्मा इबादत ही कबीरा है। इबादत, इबादत माने पूजा, इबादत ही माने पूजा के योग्य, वो कबीरा है, वो कबीर नामक परमात्मा। इसको खबीर कहो, कबीर कहो। इबादत ही माने इबादत, इबादत माने पूजा, इबादत ही माने पूजा के योग्य, वो कबीर परमात्मा है। ये अट्ठावन नंबर आयत है। आगे देखो, इसका इन्होंने अर्थ जो किया वो पढ़ेंगे कि ए पैगंबर, उस जिंदा पर भरोसा रखो जो जिंदा महात्मा के रूप में तुम्हें मिला था, रखो, जो कभी मरने वाला नहीं है, वो वास्तव में अविनाशी है, और तारीफ के साथ उसकी पाकी बयान करते रहो, और अपने बंदों के गुनाहों से, यानी अपने भक्तों के पाप का वो नाश कर देता है। यहाँ इन्होंने इस कबीर का अर्थ काफ़ी कर दिया, काफ़ी बड़ा कहो, बहुत कहो, घना कहो, बड़ा कहो, खबरदार है यानी जानता है, वो नाश कर देता है। और इस 59 में, 59 में तो कमाल कर दिया। और ये कबीर नामक अल्लाह वही है जिसने आसमानों और जमीन और जो कुछ उनके बीच में है सबको छह दिन में पैदा किया, फिर तख्त पर जा बिराजा। ओए होए, वही पवित्र बाइबल कह रहा है कि छह दिन में सृष्टि रची, सातवें दिन विश्राम किया। और यही पवित्र कुरान शरीफ कह रही है कि जिसने आसमान और जमीन के और जो कुछ उनके बीच में था है सबको छह दिन में पैदा किया और फिर तख्त पर जा विराजा, वो अल्लाह बड़ा। ये लिखना है वो allah kabir. उनसठ में देखिएगा, यहाँ।
अरहमानु अरहमानु असल फसल भी यु खबीरन। अब इस खबीरन का अर्थ भी उन्होंने बड़ा कर दिया, वो अल्लाह बड़ा, वो allah कबीर, यहां लिखना चाहिए वो allah कबीर है। ये देखिए हम यहां आते हैं 59 पे, जिसने आसमान और जमीन और जो कुछ भी उनके बीच में है सबको 6 दिन में पैदा किया, फिर तख्त पर जा विराजा। वो allah कबीर, allah कबीर लिखना था, वो allah कबीर है, वो इन्होंने अल्लाह बड़ा कर दिया, वो अल्लाह अकबर है। ये कहते हैं वो अल्लाह अकबर है, वो कबीर बड़ा है, रहमान है, दयालु है। तो उसकी खबर अब यहाँ स्पष्ट हो गया। पवित्र कुरान शरीफ के ज्ञान देने वाला अल्लाह, जो मुसलमान धर्म जिसको अपना अल्लाह मानते हैं और पैगंबर हजरत मोहम्मद भी उसको अपना अल्लाह मानते हैं, वो कह रहे हैं कि उस कबीर नामक परमात्मा का जिसने 6 दिन में सृष्टि की तख्त पर जा विराजा, तो उसकी खबर किसी बाखबर तत्वदर्शी संत से, इल्म वाले से पूछ देखो। पवित्र कुरान शरीफ का ज्ञानदाता अल्लाह भी उस परमात्मा के ज्ञान से अपरिचित है। इति सिद्धम।